जैसे कि आप सभी को पता है MiY11 का न्यू इस्टेबल अपडेट सामी के कुछ डिवाइस को देखने को मिल चुका है तो ऐसे में हमारे इंडियान डिवाइस की यूजर हैं जिनको अभी तक MiY11 का न्यू अपडेट देखने को नहीं मिला है तो उनका ये कहाना है कि हमारे डिवाइस में MIY11 का न्यू इस्टेबल अपडेट कब तक देखने को मिलेगा तो दोस्तो आज की प्रिम आप सभी को हम MIY11.0.6.0 से लेकर MIY11.0.9.0 के बीच में बताने वाले हैं कि कौन कौन से डिवाइस को ये अपडेट देखने को मिलेगा और जो बाकी के डिवाइस हैं उनको कब तक ये अपडेट देखने को मिलेगा और कौन कौन से डिवाइस को ये अपडेट देखने को मिल चुका है आज की वीडियो में आप से भी को फोल इंफॉर्मेशन बताने वाले हैं तो अगर आप हमारे चनल पर नहीं हो और अभी तक अपने हमारे चनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले डिवाइस का नहीं है Poco F1 जिसको MIY11 का न्यू स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है उसका Redmi Y3, Redmi Note 6 Pro, Redmi 7, Redmi Note 9 Pro इन सभी डिवाइस को MIY11 के तरफ से न्यू अपडेट देखने को मिल चुका जिहां दोस्तों जिसमें से आप सभी को हम बता थे कि Redmi 7 को 11.0.6.0 का अपडेट देखने को मिला Redmi 6A को 11.0.8.0 का अपडेट देखने को मिला Redmi Note 6 Pro को 11.0.7.0 का अपडेट देखने को मिला Redmi Note 9 Pro को 11.0.9.0 का अपडेट देखने को मिला है और Redmi के जो बाकी device हैं जिनको मैंने अभी आप सभी को बताया है जो भी device है Redmi Note 9 Pro को छोड़ गा जितने वी सरे device का भी मैंने नाम बताया है जिनको update देखने को मिल चुका है वो सारे user को देखने को नहीं मिला है जिनको यह update देखने को मिल चुका है उनके लिए तो सही है पर जिनको अपडेट देखने को नहीं मिला है उसको rollback कर लिया गया है जिहां दोस्तों आप सभी को हम बता देखिए यह update आप सभी को कम से कम मिलने के लिए कम से कम 10 से 12 दिन और लगेगा तब जाके जो भी डिवाइस हैं पब्लिक ली रोल आउट किया जाएगा जिहां दोस्तों आप से भी ने सही सुना है अब बात करते कि कौन-कौन से डिवाइस को अभी तक अपडेट दिखने को नहीं मिला है और कब तक देखने को मिलेगा तो तो उसमें से सबसे पहले डिवाइस का नाम आता है रेड्मी 07, 07S, Poco X2, Redmi K20, Redmi K20 Pro, Redmi 6, Redmi 6A, Redmi 6 Pro, Redmi 06, Redmi 7, Redmi 7A, Redmi Y2, Redmi 05 Pro, Redmi 8, Redmi 8A, Redmi 08, 08 Pro, इन सभी डिवाइस को MIY11 का निव अपडेट अभी तक देखने को नहीं मिला है तो दोस्तो आप सभी पता थे कि इन सभी डिवाइस को आने वाला समय में MIY11 का निव अपडेट देखने को मिलेगा वो भी जल्द देखने को मिलेगा पर आप सभी को यह अपडेट बहुत ही जल्द देखने को मिल देखने को अब नहीं मिलेगा अब उसे डायरेट माइवाइट 12 का ही अपडेट देखने को मिलेगा जहां दोस्तों आप से भी नहीं सही सुना है और बात करते कि रेडमी वाय टू के बारे में तो दोस्तों इस डिवाइस को डेर से दो मेना पहले एक अपडेट रॉल आउट किया था 11.0.5.0 तो अब मुझे नहीं लगता कि इस डिवाइस को अभी कोई अपडेट देखने को मिलेगा इसके बारे में कोई भी इंफोर्मेशन नहीं है अब इसके लिए वास इतना है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में जाहिन बंद महातरा में